Hello and welcome friends, Microsoft Excel 2021 सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो Microsoft Excel की है। एक्सेल में आज खास क्या है, आइए आपको बताता हूं। देखिए, एक शॉर्ट नाम का फंक्शन होता है एक्सेल 365 के अंदर ही आपको मिलेगा, 2021 के अंदर भी मिल जाता है आपको ये तो, और आपको गूगल शीट में भी ये मिलता है। बाकी नॉर्मल एक्सेल में ये नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पर तमाम सिटीज के नाम लिखे हैं। अब आपसे मैं कहूँ कि इसको शॉर्ट करिए तो आप जाएंगे यहाँ शॉर्ट एंड फिल्टर ऑप्शन पर और A to Z के क्रम में इसको शॉर्ट कर देंगे। तो इसको हम एक फॉर्मूले की मदद से भी शॉर्ट कर सकते हैं। कैसे, आइए दिखाता हूँ। यहाँ पे लिखेंगे SORT sort, और शॉर्ट लिखने के बाद यहाँ पर शॉर्ट फॉर्मूला आ जाता है और फिर इस सारे डेटा को हम कर लेंगे सेलेक्ट। सेलेक्ट करके ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये टोटल शॉर्ट होकर आ जा रहा है। लेकिन अगर मैं यहां पर कोई परिवर्तन कर दूं, जैसे मान लीजिए यहां से मैं चेंजेस कर रहा हूं, यहां नागपुर को हटा रहा हूं और यहां पर लिख रहा हूं कानपुर, तो नागपुर को हटा के कानपुर लिखा, तो आप देखेंगे कि यहां पर ऑटोमेटिकली चेंजेस हो जा रहे हैं। लेकिन क्या होगा अगर हम इसके नीचे कुछ लिख दें, जैसे मान लीजिए यहां पर लिखता हूं मैं गुरुग्राम, ये लिख दिया गुरुग्राम। तो ये गुरुग्राम जब हम लिखते हैं तो यहां पर कोई चेंजेस हो पाने पॉसिबल नहीं है। जाहिर सी बात है कि ये जो है चेंजेस नहीं करेगा क्योंकि नीचे लिखा गया है। तो अभी इसका क्या उपाय है कि ये चेंजेस ऑटोमेटिक हो जाए। इसके लिए इस पूरे डेटा को सेलेक्ट कीजिए और कंट्रोल के साथ टी प्रेस कर दीजिए और ओके कर दीजिए। बस यही आपको करना है। और ये जब कर देंगे ना, तब अगर आप कुछ लिखते हैं तो वो इसमें एक्सेप्ट कर जाएगा। अब यहां पे देखिए ये लग चुका है फिल्टर, ठीक है। मैं क्या करता हूं, इस डेटा को करता हूं डिलीट, डिलीट कर दिया। अब यहां पर वापस आते हैं, वापस आने के बाद is equal to sort formula फिर से लगाते हैं, ये लगा दिया शॉर्ट, और फिर हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये सेलेक्ट कर लिया पूरा यहां तक, ठीक है। अब इसको बंद करते हैं और एंटर कर देते हैं। तो यहां पे देखेंगे सारी चीजें आ चुकी हैं। लास्ट में हमने जोड़ा था गुरुग्राम, तो गुरुग्राम यहां पे आया हुआ है। अभी हम क्या करेंगे, यहां पर थोड़े से चेंजेस और करेंगे। क्या करेंगे, यहां पर लास्ट में एक और नाम मैं बढ़ा देता हूं। जैसे मान लीजिए मैं यहां कर देता हूं लाइक महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, ये लिख दिया महाराष्ट्र। अब अगर मैं ओके करता हूं तो यहां पे देखेंगे आप तो ये चेंजेस ऑटोमेटिकली परफॉर्म हो जाता है। तो ये संभव है शॉर्ट फॉर्मूले की मदद से, आसानी के साथ ये शॉर्ट हो जाएगा। बड़ा इजी है, बड़ा आसान है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा। अब मान लीजिए अगर मैं नीचे कुछ और भी दे देता हूं नाम, जैसे मान लीजिए मैं यहां लिख देता हूं वाराणसी, वाराणसी, ये लिख दिया वाराणसी। अब अगर ये वाराणसी लिखता हूं तो वाराणसी यहां पे ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। यहां देखिए ये लाइन में नीचे वाराणसी ऑटोमेटिक अपडेट हो चुका है, ये देखिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ये फॉर्मूला। इसमें एक चीज और देख लेते हैं कि ये जो फॉर्मूला है क्या ये न्यूमेरिकल वैल्यू भी एक्सेप्ट करता है या नहीं। तो चलिए यहाँ पे कोई न्यूमेरिक वैल्यू डालते हैं। ये जो गुरुग्राम है इसको मैं हटा रहा हूं और यहाँ पर कोई भी न्यूमेरिक वैल्यू डालते हैं, जैसे कोई फोन नंबर ही डाल देते हैं, ठीक है, या फिर कुछ भी ऐसे डाल देते हैं। तो ये एक न्यूमेरिक वैल्यू है। जब इसे डालेंगे ना तो ये यहाँ पे देखिए ये भी ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। एक चीज ख्याल रखिएगा, जो भी नंबर होता है, नंबर हमेशा किधर की तरफ अलाइन रहता है, राइट की तरफ। देखिए यहाँ पे नॉर्मल, ये नॉर्मल तरीके से नहीं लिखा गया है, ये ध्यान दीजिएगा। अगर मैं यहाँ पे नॉर्मली लिखता हूं तो यहाँ पे नॉर्मली भी देखिए नंबर हमेशा राइट अलाइन रहेगा, और यहाँ पे देखिए ये भी नॉर्मल ही लिखा गया है, तो टेक्स्ट हमेशा किधर अलाइन रहेगा, लेफ्ट की तरफ अलाइन रहेगा। तो देखिए टेक्स्ट कुछ भी लिखते हैं हम, जैसे मैं अपना नाम ही लिख लेता हूं तो ये हमेशा लेफ्ट रहेगा। एंटर किया तो ये देखिए टेक्स्ट लेफ्ट साइड में है और नंबर हमेशा हर राइट साइड में रहेगा, ठीक है। अब क्या पॉइंट वाला लिख देते हैं तो भी ये राइट साइड में ही रहेगा, क्योंकि ये भी तो एक न्यूमेरिक वैल्यू ही है, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। आया होगा, अगर आपको ये फॉर्मूला अच्छा लगे तो इसको शेयर कीजिएगा, साथ ही कोई सवाल हो तो जरूर बताइएगा। Thank you for watching this video.